हाय दोस्तों दोस्तों यदि आप एक स्टूडेंट हैं और आपका Exam नज़दीक है, यानी आपका पेपर होने वाला है कुछ समय बाद, आप किसी भी Exam की तैयारी कर रहे हैं और आपका पढ़ाई में मन नहीं लगता, तो आप मेरे वीडियो को बहुत ध्यान से देखें। ये वीडियो आपके बहुत काम का है। फ्रेंड्स, यदि जीवन में आप success हो जाते हैं, यानी सफल हो जाते हैं, तो आपकी लोग तारीफ़ करते हैं, लोग आपके कसीदे पढ़ते हैं और लोग आपके बहुत फेवर में बात करते हैं। लेकिन यदि आप किसी भी वजह से फेल हो जाते हैं, success नहीं हो पाते और आपका पढ़ने में मन नहीं लगता, तो उसके लिए आपको क्या करना होगा। फ्रेंड्स, आपके माँ बाप, आपके जो भी रिलेटिव हैं, आपका सपोर्ट करते हैं कि आप success हो जाएं और उनकी कुछ उम्मीदें होती हैं आपसे कि आप जीवन में कुछ अच्छा करें, और जब आप अच्छा करेंगे तो उनके लिए भी कुछ आप बेहतर कर पाएंगे, अपने फैमिली के लिए कुछ अच्छा कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये वीडियो आपके बहुत काम का है और ये वीडियो आप देखिए, जिससे आपको काफ़ी मोटिवेशन होगा। फ्रेंड्स, जैसे आप जीवन में success होना चाहते हैं तो उसके लिए आपको लगातार परिश्रम करना होगा। आपके भटकने के रास्ते बहुत सारे आपके जीवन में आएंगे, आपको तरह तरह के लोग बातें करेंगे, नेगेटिव बातें करेंगे, जिनसे आपके चांसेस ज़्यादा होते हैं कि आप अपने रास्ते पे भटक सकते हैं। लेकिन आपको ऐसा नहीं करना, आपको कंसिस्टेंट परफॉर्मेंस करना है, यानी आपको लगातार परिश्रम करना है। आप जिस फील्ड में सफलता प्राप्त करना चाहते हैं, लोग आपका इंतज़ार कर रहे होते हैं, आपके माँ बाप, आपके जो भी रिलेटिव होते हैं, वो चाहते हैं कि आप जल्दी से जल्द सफल हों। आपको खूब परिश्रम करके पढ़ना है और आपको इधर उधर भटकना नहीं है। जिस दिन आप success हो जाएंगे, अपने लिए ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए और अपनी पढ़ाई पर खूब फोकस करके पढ़िए, क्योंकि आपके जो भी रिश्तेदार हैं, जो मित्र हैं, जो आप जिनको समय कम दे पाते हैं, वो आपसे कहेंगे कि आप उनसे कम मिलते हैं, लेकिन कोई बात नहीं, अभी आप अपने पर ज़्यादा से ज़्यादा समय दीजिए। जिस दिन आप success हो जाएंगे, आपका कोई अच्छा Exam निकल जाएगा, उस दिन सब आपके साथ होंगे। अभी आपको हो सकता है लोग डिमोटिवेट कर रहे होंगे, लोग आप तरह तरह की बातें कर रहे होंगे, लेकिन जिस दिन आप कोई Exam निकाल देंगे, यानी success हो जाएंगे और कुछ कीर्तिमान स्थापित कर लेंगे अपने जीवन में, सारे लोग आपके साथ खड़े होंगे। लेकिन यदि आप फेल हो गए, वही लोग आपको जीने नहीं देंगे, तरह तरह की बात आपके साथ करेंगे कि आप पढ़ते थे, आप ये नहीं कर पाए, आपने ठीक से पढ़ाई नहीं की। तो इसलिए मैं ये वीडियो आपके बहुत काम का है और सीरियस हो जाइए लाइफ में और खूब अच्छे से पढ़ाई कीजिए और जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो अपने लिए समय दीजिए।
और एक लक्ष्य बनाइए और जब तक उस लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए तब तक आपको रुकना नहीं है, आपको लगातार परिश्रम करना है। आप देखिए एक दिन आपका समय आएगा, आप बिल्कुल सक्सेस हो जाएंगे। और फ्रेंड्स, कुछ मैं आपको टिप्स दूंगा, जैसे आप, जैसे आपका पढ़ाई में मन नहीं लगता तो उसके लिए आपको करना ये होगा, जो एक व्यक्ति का दिमाग होता है, आप जब पढ़ते हैं तो बहुत सारी चीज़ें भूल जाती हैं फ्रेंड्स, लेकिन जैसे कोई चीज़ आप एक पिक्चर देखते हैं वो आपके दिमाग में हमेशा उसकी याददाश्त बनी रहती है, क्योंकि जो एक व्यक्ति का माइंड होता है वो पिक्चर में ज़्यादा चीज़ों को याद रखता है। तो आप जब भी पढ़ाई करें एक स्टोरी बनाकर पढ़ाई करें, क्योंकि जैसे ही आप एक स्टोरी क्रिएट करके अपने दिमाग में पढ़ाई करेंगे किसी भी चीज़ की, जैसे अब मैं हिस्ट्री के बारे में बात करता हूँ, यदि आप हिस्ट्री की कोई स्टोरी, किसी राजा की स्टोरी पढ़ते हैं तो वो आपको याद रहती है। तो आप जो भी पढ़ते हैं उसको एक स्टोरी बनाकर पढ़िए, फिर देखिए आपकी याददाश्त कितनी मजबूत होती है, आप उसको भूलेंगे नहीं। क्योंकि फ्रेंड्स जो दिमाग होता है वो पिक्चर में ज़्यादा चीज़ों को समझता है, उसकी इमेजिनरी जैसे बनती है दिमाग में, जैसे वो हमारे परमानेंट मेमोरी में चली जाती है चीज़ें जो भी आप पढ़ते हैं उसके बाद आप उसको कभी नहीं भूलते। तो आप इस तरीके से प्लान करके पढ़िए और जीवन में बिल्कुल आप सफल होंगे। फ्रेंड्स कहते हैं, बड़ी ढीठ है चाहतों की चिड़ैया, धरा धरा ही नहीं ये गगन मांगती है, मिली ना किसी को यूं ही राह चलते, सफलता परिश्रम लगन मांगती है, सफलता परिश्रम लगन मांगती है। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much watching for this video, stay connected and जय हिंद। फ्रेंड्स जो मैं वीडियो बनाता हूँ इसके नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें, आप इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन प्रेस कर लीजिए, और ज़्यादा से ज़्यादा जो फ्रेंड्स आपके तैयारी करते हों या रिलेटिव उनको वीडियो को शेयर कीजिए। तो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, जय हिंद।